हेलो दोस्तों, welcome back. जैसा आप देख रहे हो कि आज हम पढ़ रहे हैं शीत युद्ध के बारे में, यानी इससे पहले की वीडियो में हमने जाना था कि शीत युद्ध क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, उसके कारणों के बारे में, उसकी विशेषताएं क्या रही और उसके प्रभाव क्या रहे पूरे विश्व में, परिणाम क्या रहे, राइट। तो दोस्तों आज इसी वीडियो का हम पार्ट 2 लेकर आए, यानी कक्षा 12वीं की पाठ्य पुस्तक 1 के राजनीति विज्ञान चैप्टर नंबर 1, जिसे कहते हैं हम कोल्ड वार, और कोल्ड वार के भाग 2 लेकर आए हैं। तो आज इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, जानने वाले हैं गुटनिरपेक्षता के बारे में, राइट। गुटनिरपेक्षता के बारे में जानेंगे कि गुटनिरपेक्षता क्या है, इसकी स्थापना क्यों की गई, इसके संस्थापकों के बारे में जानेंगे, जो संस्थापक रहे हैं उनके संस्थापक के बारे में चर्चा करेंगे, और इसकी स्थापना क्यों की गई इस पर भी हम बहुत ज़्यादा और फोकस करेंगे। उद्देश्य क्या थे गुटनिरपेक्षता के, इस पर भी चर्चा करेंगे हम, और इसकी प्रकृति क्या रही। इसके अलावा हम इस पर चर्चा करेंगे कि भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति क्या रही, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसके बाद हम चर्चा करेंगे दोस्तों कि भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति की आलोचना किन किन आधारों पर की जाती है, आलोचना भी की जाती है इस नीति की। उसके बाद दोस्तों हम पढ़ेंगे ना गुटनिरपेक्षता में आंदोलन, जो गुटनिरपेक्षता आंदोलन है उसमें भारत की भूमिका क्या रही, इस पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे क्यूबा मिसाइल संकट, यानी वह स्थिति जब दुनिया बिल्कुल आपा खो चुकी थी, यानी एक ऐसा समय जब मानो युद्ध होने वाला हो, उस स्थिति की भी हम चर्चा इस वीडियो में हम करेंगे। चलिए वीडियो को ज़्यादा टाइम ना देते हुए, आपका टाइम ज़्यादा बर्बाद ना करते हुए हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो क्या है दोस्तों गुटनिरपेक्षता? जैसे आप शब्द से ही मालूम प्रतीत होता है कि गुटनिरपेक्षता का मतलब क्या है। गुट मतलब होता है दोस्तों संगठन, और निरपेक्ष का मतलब होता है संगठन से दूरी बनाए रखना। यानी गुटनिरपेक्षता का मतलब है एक ऐसा संगठन जो उन संगठनों से दूरी बनाए रखा जो जिसके कारण शीत युद्ध की उत्पत्ति हुई। यानी ये वो देश थे, यानी एक ऐसी स्थिति जिसमें किसी शक्ति गुट में शामिल ना होना। यानी गुटनिरपेक्षता का मतलब क्या है दोस्तों कि किसी भी शक्ति के गुट में शामिल ना होना। यानी इसका मतलब यहाँ पर एक भी है कि तटस्थता बिल्कुल भी नहीं होता। पहले मैं बता दूं, गुटनिरपेक्षता का मतलब तटस्थता बिल्कुल भी नहीं होता है। हाँ, गुटनिरपेक्षता का मतलब है कि ये ऐसे किसी भी शक्ति के गुट में शामिल ना हो जिससे विश्व का आगे चलकर नुकसान हो। नुकसान का मतलब यहाँ पर है कि वो किसी भी संधि में ना पड़े, ना ही किसी सैनिक संगठनों का हिस्सा रहे, क्योंकि आपको पता है कि जैसे ही शीत युद्ध की शुरुआत हो रही थी, उस शीत युद्ध में हमने देखा कि दो गुट थे और दोनों गुट क्या कर रहे थे, आपस में शक्ति और सैनिक के लिए होड़ कर रहे थे, जिससे क्या हुआ, शस्त्रों के निर्माण में बढ़ोतरी हुई और विश्व एक तीसरे विश्व युद्ध की आग में झोंका चला जा रहा था, राइट। अब हम बात करें कि दुनिया जो थी क्या थी, दो गुटों में बटी हुई थी। एक गुट था पूंजीवादी गुट और दूसरा गुट क्या था दोस्तों, साम्यवादी गुट, राइट। इस साम्यवादी गुट में क्या दोनों शक्ति के लिए, शस्त्र के लिए ऐसी होड़ मचा रहे थे कि दुनिया जो थी एक युद्ध की आग में झोंकी चली जा रही थी।
अब जब दुनिया युद्ध की आग में झोंकी चली जा रही थी तो जो गुट निरपेक्ष समूह के देश थे ना, उन्होंने इस कौतूहल भरे समाज में, इस लड़ाई भरे युद्ध में जाने से अच्छा समझा कि वो अपना विकास करने में मशगूल रहे। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आप लिखा हो, सैनिक बंधनों व संधियों से दूर रहना। सैनिक बंधनों संधियों से दूर रहने का मतलब होता है दोस्तों कि ये जो 9 स्वतंत्र राष्ट्र थे वो किसी भी सैनिक गठबंधन, जैसे आपने देखा होगा नाटो, सीटो और सेंटो और वार्सा पैक्ट, ये जो 9 स्वतंत्र राष्ट्र थे वो ऐसे किसी भी गुट में शामिल होना नहीं चाहते थे कि अगर वो शामिल हो जाते तो एक बार फिर ये गुलामी की आग में झोंके चले जाते। गुलामी की आग मतलब क्या होता है, यानी अभी वो राष्ट्र जो किसी ना किसी तरह से ब्रिटेन के उपनिवेश रह चुके थे और वही राष्ट्र अभी स्वतंत्र हुए। अगर इन राष्ट्रों में से किसी ने भी इन दोनों सैनिक संगठनों का हिस्सेदारी लिया होता तो वो राष्ट्र अपना पूरी तरीके से विकास करने में क्या रहते, असफल रह जाते। इसलिए इन्होंने क्या लिया, फैसला लिया कि ये दोनों सैनिक गुटों से दूरी बनाकर रखेंगे। लेकिन दूरी बनाए रखने का मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं था दोस्तों कि पूरी तरह से हट जाना, तटस्थ रह जाना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गुटनिरपेक्षता का मतलब होता है कि वो सैनिक गुटों से अलग रहे, लेकिन दुनिया में जो भी घटना घटित हो रही है वो उससे नाता नहीं तोड़ना, ताकि दुनिया को विकास के मार्ग पर और विकास के मार्ग पर आगे ले जाया जा सके, राइट। ये है गुटनिरपेक्षता। तो अगर हम इसको शब्द से उतर लें तो देख सकते हैं कि अपनी स्वतंत्र निर्णय नीति एवं राष्ट्र हित के अनुसार फैसला करना। यानी अपनी स्वतंत्र नीति क्या है, भारत जैसे जो स्वतंत्र राष्ट्र थे जो अभी अभी 1947 में आज़ाद हुए थे, वो उनकी अपनी स्वतंत्र नीति मतलब कि वो उनके नियम, उनके संविधान पर किसी दूसरे देश का अधिकार ना हो, ना ही किसी दूसरे देश का दबाव हो। इसलिए गुटनिरपेक्षता का मतलब क्या है दोस्तों कि अपनी स्वतंत्र निर्णय नीति एवं राष्ट्र हित के अनुसार निर्णय लेना, ताकि इस नीति पर किसी बाहरी देश का भार ना पड़े। भार ना पड़े मतलब क्या दोस्तों यहाँ पर कि जो वो अमेरिका यानी पूंजीवादी गुट और सोवियत संघ यानी समाजवादी यानी साम्यवादी गुट, ये दोनों गुट में शामिल ना होने की परंपरा। तो हम बात करें कि गुटनिरपेक्षता की स्थापना कैसे की गई। पहले मैं आपको बताता हूं गुटनिरपेक्षता की पूरी परिभाषा क्या है। सदस्य है कि गुटनिरपेक्षता का मतलब होता है कि किसी भी सैन्य गुट में शामिल ना होना और अपनी स्वतंत्र नीति को कायम रखते हुए अपना और अपने देश के नागरिकों का विकास करना, यही है गुटनिरपेक्षता की नीति, राइट। लेकिन यहाँ पर मैं आपको नोट करके बता देता हूँ कि गुटनिरपेक्षता का मतलब कतई भी नहीं होता कि तटस्थ रहा जाए। तटस्थता का मतलब होता है, फॉर एग्जाम्पल तटस्थता आप समझ सकते हैं कि एक देश स्विट्जरलैंड है, वो कभी भी किसी भी देश में ना तो युद्ध में भाग लेता है और ना ही किसी भी विश्व में किसी भी ऐसे संगठन का सदस्य है, चाहे विकास की बात करें चाहे किसी भी संगठन का सदस्य नहीं। तो तटस्थता का मतलब आप स्विट्जरलैंड का उदाहरण ले सकते हैं कि वो दुनिया में किसी भी गुट का सदस्य नहीं है और ना ही उस पर किसी भी अंतर्राष्ट्रीय संगठन अंतर्राष्ट्रीय बात का प्रभाव पड़ता है। लेकिन भारत और एक गुटनिरपेक्षता देश ऐसे नहीं थे। उनका मकसद सिर्फ यही था कि उस समय जो स्थिति थी किसकी, शीत युद्ध की, उससे दूरी बनाकर अपना विकास कर सके। गुटनिरपेक्षता में आप ये भी जान सकते हैं कि गुटनिरपेक्षता के जो सदस्य थे, जो संगठन देश थे, उनका मकसद था कि दोनों देशों से क्या करना, मधुर संबंध स्थापित करना। अब मधुर संबंध स्थापित करने का मकसद ये है दोस्तों कि वो दोनों देशों से ना आर्थिक रूप से मदद भी ले सके और दोनों में से किसी को भी ये भनक भी ना लगे कि ये किसी और का सदस्य। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर मैं भारत की एग्जाम्पल लेता हूँ यहाँ पर, तो जैसे एग्जाम्पल के लिए हमने 1971 में अगर हमने गुटनिरपेक्षता रहते हुए सोवियत संघ की क्या ली, संधि कर ली, 20 वर्ष संधि। और इससे क्या हुआ कि जब 1971 में भारत और बांग्लादेश के बीच, भारत बांग्लादेश और पाकिस्तान के बीच क्या हो रहा था, एक स्वतंत्र बांग्लादेश के निर्माण के युद्ध चल रहा था, तो जो अमेरिका था वो पाकिस्तान की तरफ से जंगी बेड़ा लेकर भारत की तरफ बढ़ा। लेकिन चूंकि भारत ने सोवियत संघ से 20 वर्ष की संधि की थी और इसका फायदा हमें मिला, और जैसे ही अमेरिका जंगी बेड़ा भारत की तरफ बढ़ा, वैसे ही सोवियत संघ ने अपनी जंगी बेड़े को अमेरिका के आगे लगा दिया। तो समझिए दोस्तों कि युद्ध में हम क्या बच भी गए और हमारी गुटनिरपेक्षता नीति काम भी आ गई, यानी मदद भी मिली और हमारा किसी के साथ संबंध विच्छेद भी नहीं हुआ। यही है गुटनिरपेक्षता की नीति, यानी अपने विकास के साथ साथ जनता का विकास करना, यानी राष्ट्र हित की बात की जाती है इसके अंदर, राइट। अब दोस्तों I hope आप समझ चुके होंगे। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि इसकी स्थापना क्यों की गई, स्थापना कब की जाती है। तो गुटनिरपेक्षता की स्थापना और इस पहली बार की गई थी, यानी अगर हम स्थापना की बात करें तो चर्चा की गई दोस्तों, इसकी चर्चा की गई थी 1955 के बांडुंग सम्मेलन। जी हाँ दोस्तों, 1955 के बांडुंग सम्मेलन में इसकी पहली बार चर्चा की गई कि हाँ, वो नौ स्वतंत्र राष्ट्र जो अभी अभी आज़ाद हुए हैं उन्हें एक ऐसे संगठन की तरफ बढ़ना चाहिए जो विश्व के दो देश हैं जो लगातार युद्ध और अशांति के मार्ग पर चल रहे हैं, उनसे दूरी बनाकर अपना विकास करके। इसका पहली चर्चा 1955 में। इसे ये जो बांडुंग सम्मेलन है दोस्तों, ये इंडोनेशिया में हुआ था। इसे आप एक प्रकार से एफ्रो एशियाई सम्मेलन या एशिया अफ्रीका सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं, जो कभी कभार पूछ भी लिया जाता है कि बांडुंग सम्मेलन क्या है। तो बांडुंग सम्मेलन 1955 में इंडोनेशिया के बांडुंग में हुआ था और इसे एफ्रो एशियाई के नाम से जाना जाता है, राइट। और तो इसी सम्मेलन में पहली बार गुटनिरपेक्षता की नींव पड़ी थी, या ऐसे कह लें नींव पड़ी थी। फॉर एग्जाम्पल, ये जिस प्रकार हम अपने घर मकान बनाते हैं और ईंट की पहला पत्थर डालते हैं नींव में, ठीक इसी प्रकार आप समझ सकते हैं कि गुटनिरपेक्षता की नींव कहाँ पड़ी दोस्तों, बांडुंग सम्मेलन, राइट। I hope आप समझ चुके होंगे।
चलिए, स्थापना कब होती है दोस्तों? स्थापना होती है 1961 में। जी हाँ, 1961 में इसकी स्थापना होती है। और कहाँ होती है? बेलग्रेड। जी हाँ दोस्तों, बेलग्रेड में इसकी स्थापना होती है। और बेलग्रेड कहाँ पर दोस्तों? तो बेलग्रेड पड़ता है सर्बिया में, सर्बिया एक राष्ट्र है। तो इसकी स्थापना 1961 में होती है और इस समय 120 सदस्यों ने इसमें भाग लिया था। 120 कंट्रीज थी दोस्तों जिन्हें इस 1961 के बेलग्रेड सम्मेलन में भाग लिया। अब जो इस सम्मेलन में भाग लेते हैं दोस्तों, उनमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि संस्थापक, जी हाँ, तो गुटनिरपेक्ष आंदोलन के संस्थापकों के बारे में अगर हमने नहीं पढ़ा तो फिर गुटनिरपेक्षता की हमारी जानकारी अधूरी रह जाएगी। चलिए सबसे पहले हम संस्थापक के बारे में बात करते हैं। जैसे कि आप सभी को प्रतीत होगा और मालूम भी होगा और आपने पढ़ा भी होगा कि गुटनिरपेक्षता की नींव रखने वाले कौन थे? यहाँ वही भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, जिसकी विदेश नीति यानी जिसकी छाप भारतीय विदेश नीति पर सबसे ज़्यादा और सबसे गहरी पड़ी है, उन्हीं की बदौलत गुटनिरपेक्षता के आंदोलन को शुरू किया गया। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पहले भी गुटनिरपेक्षता के बारे में अपनी बातें रखी थी। उनका कहना था कि जब तमाम दुनिया दो गुटों में बढ़कर अपने अपने आधार पर अपने अपने ढर्रों पर अपने अपने संगठनों में विकास कर रही है, तो हमें एक ऐसे संगठन की जरूरत है कि हम इन सैनिक गुटों के पाले में ना पड़कर या पछड़े में ना पड़कर अपना स्वतंत्र राजनीति, स्वतंत्र विदेश नीति और स्वतंत्र रूप से अपना विकास कर सके। और ऐसा तभी हो सकता है जब वो नव स्वतंत्र राष्ट्र, यहाँ पर मैं नव स्वतंत्र राष्ट्र इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों क्योंकि 1947 के बाद दुनिया के तमाम राष्ट्र जो भारत समेत अगर दक्षिण एशिया की बात करें, एशिया की बात करें और पूर्वी एशियाई देशों की बात करें, तो वो लगातार आज़ाद हो रहे थे, यानी उपनिवेश से आज़ाद हो रहे थे। तो उन्होंने अपना क्या एक गुट बनाने की सोची और उसी गुट बनाने के लिए ना पहले बार एक सम्मेलन हुआ जिसकी चर्चा मैंने अभी कही थी, कहाँ पर? बांडुंग में। और वहीं पर क्या पड़ी थी? गुटनिरपेक्षता आंदोलन की नींव। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनके साथ इनकी बात पर कुछ और नेता सहमत हुए, जिसमें हम आपको बता दें तो और कौन कौन से नेता थे, 5 और नेता थे जिसके बारे में हम आपको बता देते हैं। पहला, अगर हम शब्द से बात करें तो पहले नेता का नाम है वो है भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। दूसरे थे वानी नक्रूमा, तीसरे थे गमाल अब्दुल नासिर, चौथे थे डॉक्टर सुकर्णो और पांचवे थे घना के, मैं आपको बता दे चलूं, हाँ, तो वो थे आपके जोसेफ ब्राज टीटो युगोस्लाविया के। ये तो 5 लोगों का सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा है किसमें? गुटनिरपेक्षता के आंदोलन के विकास में। तो यहाँ पर Pandit Jawaharlal Nehru, Joseph Broz Tito ये युगोस्लाविया के थे, गमाल अब्दुल नासिर चौथे थे दोस्तों वो थे आपके शुक्राणु, यानी शुक्राणु भी बोलते बच्चे इसे लोग। और पांचवे थे आपके वाने इनक्रोमा, वाने एनक्रोमा। जी हाँ, देश की बात करें तो वाने एनक्रोमा घना के थे। जो शुक्राणु थे दोस्तों वो इंडोनेशिया के थे। और गमाल अब्दुल नासिर दोस्तों मिस्र के थे। और जोसेफ ब्राज टीटो थे युगोस्लाविया के। आप पंडित जवाहरलाल नेहरू से आप तो भली भांति परिचित होंगे, वो कहाँ के थे? जी हाँ, भारत के ही थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। I hope आप संस्थापकों के बारे में और स्थापना क्यों की गई इससे भली भांति परिचित हो चुके होंगे। और हम इस वीडियो के आगे आपको लेके चलते हैं। अब हम बात करने वाले हैं, देखिए स्थापना क्यों की गई, और इस पर अगर हम फोकस करें तो स्थापना इसलिए की गई ताकि ये जो संस्थापक सदस्य देश हैं, जो संगठन है, वो इन दोनों सैन्य गुटों से अपने आप को अलग रखे और अपने नागरिकों का विकास करे। क्योंकि ये जो नौ स्वतंत्र राष्ट्र मेरे दोस्तों वो इतने सक्षम नहीं थे कि वो इन सैनिक गुटों में भागीदारी भी लें और अपने नागरिकों का विकास करें, क्योंकि ये उपनिवेश रहे थे। क्योंकि और उपनिवेश के दौरान क्या हुआ उनके साथ, इनके साथ वो सारे बर्ताव किए गए, यानी इनके पूरा पूरा आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से पूरी तरह से खोखले हो गए थे, पैसे नहीं थे। तो ये अपना विकास करें या राष्ट्र का विकास करें या युद्ध में भाग लें, इसलिए इन सभी राष्ट्रों ने चुना कि ये अपने राष्ट्र का विकास करेंगे इन दोनों सैनिक गुटों से अलग रहकर, राइट। चलिए, उद्देश्य क्या थे दोस्तों इसके? तो इसका सबसे पहला उद्देश्य था दोस्तों वह है सदस्य देशों को शक्ति गुटों से अलग रखना। सदस्य देशों को शक्ति गुटों से अलग रखना, तो वो शक्ति गुट कौन से दोस्तों? वो थे आपका नाटो, सीटो, सेंटो और वार्सा पैक्ट। तो इन शक्ति गुटों के जाल से अलग रखना इसका पहला उद्देश्य था गुटनिरपेक्षता आंदोलन का। दूसरा उद्देश्य था दोस्तों वो था कि नव विकसित देशों के सम्मान एवं प्रतिष्ठा को बढ़ावा देना। नव विकसित देशों के सम्मान और प्रतिष्ठा को बढ़ावा देना के यहाँ पर मतलब यह है कि जो नौ स्वतंत्र देश यानी नव विकसित देश, नव विकसित देश का मतलब है मेरे दोस्तों वह देश जो अभी अभी आजाद हुए थे। क्योंकि जब वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया यानी ऐसे बहुत से जो साम्राज्यवादी ताकतें थी, चाहे वो आप ब्रिटेन की बात करें, स्पेन की बात करें, पोलैंड की बात करें, जिन जिन देशों ने इन्हें उपनिवेश अपने आप को बना रखा था। फॉर एग्जाम्पल के हम किसके उपनिवेश थे? हम उपनिवेश थे ब्रिटेन के, और ब्रिटेन ने हमें क्या कर दिया, पूरी तरह से गुलाम बना रखा था, हमारी राजनीतिक शक्ति समाप्त कर दी थी, हमारी आर्थिक शक्ति समाप्त कर दी थी। या जो देश सोने की चिड़िया कहा जाता था उसे वो अब अंडे की चिड़िया भी नहीं रहा, यानी उसमें अंडे तक का भी क्षमता नहीं थी कि वो उससे अपने आप को भोजन पका के खिला सके, राइट। इस वजह से हम बिल्कुल पंगु हो चुके थे। तो इन नौ स्वतंत्र राष्ट्रों को ना क्या करना था, अपना स्वाभिमान को बचाना था, वह स्वाभिमान जिसके लिए इन्होंने आज़ादी की लड़ाई लड़ी। और हमारे स्वतंत्रता सेनानियों की जो पहली मांग यह थी कि भारत के सभी नागरिकों को एक ऐसे देश का राष्ट्र बनाना, यानी सॉरी एक ऐसे एक ऐसा देश प्रदान करना जिसमें उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। और मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति तब की जा सकती है दोस्तों जब हम वास्तव में इन सैनिक गुटों के पचड़ों में ना पड़कर अपने नागरिकों के विकास पर ध्यान देंगे। और तो यही हमारे सम्मान की बात थी, राइट। इसके बाद हम बात करेंगे ना, तीसरी उद्देश्य क्या था इसका, उपनिवेशवाद तथा साम्राज्यवाद को समाप्त करना। उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद से आप भली भांति परिचित हैं। उपनिवेशवाद का मतलब होता है जब कोई शक्तिशाली राष्ट्र किसी कमजोर राष्ट्र पर राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से अधिकार जमा ले, उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, उपनिवेशवाद कहते हैं। और साम्राज्यवाद का मतलब होता है जब कोई शक्तिशाली राष्ट्र अपनी सीमा का विस्तार करता है, और ऐसी स्थिति को हम क्या नाम देते हैं, साम्राज्यवाद का नाम देते हैं। क्योंकि 19वीं शताब्दी से लेकर 20वीं शताब्दी का काल पूरी तरह से उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद का काल माना जाता है। तो इसकी समाप्ति भी इसका एक उद्देश्य था कि ये समाप्त हो चुके। इसके बाद इसका उद्देश्य था दोस्तों विकास करना। किसका विकास करना? अपना विकास करना, अपने नागरिकों का विकास करना, नागरिकों को मूलभूत सुविधाएं देना जिनसे वो अब तक वंचित थे। कब तक वंचित थे? जब वह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गुलाम थे। उनके साथ जो दोहरी नागरिकता का चरित्र अपनाया जा रहा था, उससे अपने नागरिकों को बाहर निकालना और विकास करना इसका पहला उद्देश्य बन गया। हथियारों की होड़ में ना फंसना। हथियारों की होड़ में ना फंसने का मतलब है कि गुटनिरपेक्ष समूह के सभी देश, जो सभी सदस्य देश थे, और वो गुटनिरपेक्ष तभी कहे जा सकते हैं जब वह इन सैनिक गठबंधनों का सदस्य ना होकर अपने देश और अपने नागरिकों का विकास करे, यानी हथियारों की होड़ में ना फंसे। तो उद्देश्य हमने समझ लिया दोस्तों। अब हम बात करते हैं प्रकृति की। प्रकृति की बात करें तो प्रकृति क्या है इसकी? तो गुटनिरपेक्षता की प्रकृति क्या थी दोस्तों? तटस्थता नहीं है। तो तटस्थता का हमने पहले चर्चा की। तटस्थता मतलब क्या होता है कि दोनों गुटों में मैंने पूरी तरह से अलग ना रहना, यानी विकास में और विश्व में बने रहना। इसकी दूसरी प्रकृति दोस्तों क्या थी कि राष्ट्र हित और अंतर्राष्ट्रीय हित, यानी राष्ट्र हित और अंतर्राष्ट्रीयवाद का समन्वय करना, मिला जुला कर आगे बढ़ना, राइट। विश्व शांति की स्थापना करना, यानी ये गुट हमेशा विश्व शांति की बात करता है क्योंकि ये खुद एक ऐसे जंजाल में फंसे हुए थे जहां इन्हें हमेशा दबाया गया था। आर्थिक सहायता लेना, क्योंकि अभी इन्हें विकास की आवश्यकता थी और ये विकास तभी हो सकता था जब ये दोनों देश ऐसे यानी ये जो सदस्य समूह है वो दोनों गुटों में ना जाकर अपने आप को दोनों गुटों को बराबर माने, ताकि दोनों गुट इन्हें क्या दें, आर्थिक सहायता दे, ताकि इनका विकास हो सके। इसका अगला है कि निर्णय लेने की स्वतंत्रता। जी हाँ, निर्णय लेने की स्वतंत्रता इसकी अच्छी प्रकृति थी, क्योंकि हम में से आप में से सभी अपनी स्वतंत्रता की बात करते हैं और जहां स्वतंत्रता होती है वहां विकास अपने आप आ जाता है।
शक्ति की यानी शक्ति की राजनीति का विरोध, यानी किस शक्ति की राजनीति का, वो शक्ति जो अमेरिका और सोवियत संघ लगातार इसका प्रचार प्रसार कर रहे थे, इस शक्ति राजनीति का विरोध करने के बाद। यानी शक्ति के हम क्या समझ सकते हैं कि पावर, सत्ता, इन्हें सत्ता नहीं चाहिए थी दोस्तों, इन्हें चाहिए था विकास। इस राजनीति का विरोध करने की बात की इन्होंने। भारत की गुटनिरपेक्ष नीति क्या है दोस्तों? तो भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति नकारात्मक नहीं है, याद रखना, नकारात्मक बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको नकारात्मक के बारे में बताते चलूं, नकारात्मक का मतलब होता है कि दो भाई अगर आपस में लड़ रहे हैं तो आप किनारा करके चले जाएं, इसे क्या कहेंगे? नकारात्मक, क्योंकि वो मरे तो मरे, क्योंकि उससे आपको मतलब नहीं है। लेकिन भारत की नीति क्या है दोस्तों? सकारात्मक है। सकारात्मक का मतलब होता है अगर दो भाई आपस में लड़ रहे हैं तो हमारा क्या है उसको सुलझाना, ताकि वो भी विकास और अपने आप को समझ सके और विकास के मार्ग पर लौट सके। अगर हम भी उसी तरह आगे बढ़ जाते हैं तो ये स्थिति कभी समाप्त नहीं होती। और भारत की इस बारे में हमेशा तारीफ की जाती है कि हमने हमेशा गुटनिरपेक्षता को नकारात्मकता के माध्यम से नहीं देखा है, हमें अपने उस सकारात्मक सोच से देखा है जिसने विश्व में शांति बनाए रखने के लिए हमेशा काम किया है। तो सकारात्मक नीति हमारी है। भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति की आलोचना क्यों की जाती है? हालांकि भारत ऐसे बहुत से राजनीतिक विचारक हैं जो भारत की गुटनिरपेक्षता की नीति की आलोचना करते हैं, लेकिन कुछ हद तक आलोचना करने, क्योंकि तो जहां आलोचना होती है ना, इसका मतलब आप क्या है कि आपकी नीति बिल्कुल सत्य है और राजनीतिक आप विद्यार्थी हैं, और जब तक राजनीति में आलोचना ना हो तब तक आप अपने काम को अच्छा और भी नहीं कर सकते। तो आलोचना होना जरूरी है। हमारी नीति की आलोचना हुई, लेकिन ये आलोचना बिल्कुल सही नहीं है। कैसे सही नहीं है हम आपको बताते चलो कैसे सही नहीं है। जैसे यहाँ पर क्या कहा गया, बहुत से विचारक कहते हैं कि भारत की जो नीति क्या है, सिद्धांत विहीन है, यानी इसको कोई सिद्धांत है ही नहीं, और क्या दोस्तों अनियमित है। सिद्धांत विहीन का मतलब होता है कि जो हमारी गुटनिरपेक्षता की नीति है ये इसका कोई सिद्धांत है ही नहीं, इसका कोई वैल्यू है ही नहीं, ये अपने आप ही विकसित हो गया है। तो ये बिल्कुल सरासर गलत है। अनियमित, यहाँ पर अनियमित का मतलब ये कहा गया था, फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर ये विचारक कहते हैं कि भारत ने 1971 में सोवियत संघ के साथ जो 20 वर्ष की संधि कर ली, तो हमने क्या कर दिया, अपनी गुटनिरपेक्षता की नीतियों को त्याग दिया। लेकिन ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। अगर हम राष्ट्र हित की बात करें तो ये संधि हमें बहुत ज़रूरी थी। मान लो अगर हम उस समय 1971 में सोवियत संघ के साथ संधि नहीं करते और अमेरिका का जंगी बेड़ा बिल्कुल बंगाल की खाड़ी तक आ चुका था, और उसी संधि ने हमें बचाया, और ये हमारी राजनीतिक कूटनीतिक चाल थी। इसे आप राजनीतिक कूटनीतिक चाल कहें या पंडित जवाहरलाल नेहरू की दूरगामी विदेश नीति जो दूर की सोचते थे, क्यों, और इसी संधि की वजह से सोवियत संघ का हमें साथ मिला और हमने एक स्वतंत्र राष्ट्र बांग्लादेश को क्या कर दिया, जन्म दिया। और जिस वजह से भारत 1962 के बाद लगातार 1965 और 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में दोनों में विजयी रहा है। तो ये सकारात्मक था ही, राइट। तो ये आलोचना बिल्कुल क्या है, तर्कविहीन है, राइट। तो आलोचना होती रहती है, कोई दिक्कत नहीं है, हमें आगे बढ़ना है। तो ये समझ गए ना कि सिद्धांत विहीन और अनियमित क्यों है, राइट, समझ गए आप तो लग रहा है। अब बात करते हैं गुटनिरपेक्षता आंदोलन में भारत की भूमिका। तो दोस्तों मैं आपसे बता चलूं कि बिना भारत के तो गुटनिरपेक्षता आंदोलन की शुरुआत हो ही नहीं सकती थी। यह मैं अपने आप से बता दूं, यानी मेरी जहां तक समझ और जहां तक मैंने पढ़ा है। तो क्यों नहीं हो सकती थी? क्योंकि नीति को लागू करने के श्रेय भारत के किया जाता है कि क्योंकि गुटनिरपेक्षता की शुरुआत किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। सदैव सम्मान एवं समर्थन किया हमने, हमेशा हमने गुटनिरपेक्षता का क्या किया है, सम्मान किया है। हमने कभी भी गुटनिरपेक्षता की नीति को झुकने नहीं दिया है। क्यों झुकने नहीं दिया? क्योंकि हम ही इस नीति की शुरुआत करने वाले हैं। उसके बाद गुटनिरपेक्ष आंदोलन का जन्मदाता कौन है दोस्तों? इंडिया, यानी भारत, हमने जन्म दिया है। सातवां शिखर सम्मेलन, जी हाँ दोस्तों, सातवां शिखर सम्मेलन जब भारत में आयोजन किया गया तो उस समय प्रधानमंत्री कौन थे, कौन बताएगा? इंदिरा गांधी, राइट। तो इंदिरा गांधी उस समय भारत की प्रधानमंत्री थी और उस समय गुटनिरपेक्षता आंदोलन का जो सम्मेलन था कहाँ हुआ था दोस्तों? भारत में। यहाँ मैं आपको बताते चलूँ कि गुटनिरपेक्षता आंदोलन का सम्मेलन प्रत्येक 3 वर्ष में होता है। कितने वर्ष में? 3 वर्ष में होता है, याद रखना। ये छोटी छोटी चीजें अगर आप नोट डाउन करोगे तो आपको आगे चलकर काफी काम आने वाला है। यानी गुटनिरपेक्षता नीति का पहला सम्मेलन अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आप झट से बता देना कहाँ पर हुआ था, बेलग्रेड में 1961 में। और अभी कितना सम्मेलन हो चुके हैं? 18वां। कौन बताएगा कहाँ पर हुआ था? ये आपसे मैं अगले आने वाले वीडियो में पूछूंगा कि 18वां सम्मेलन कहाँ हुआ था, ठीक है। तो चलिए आपको मुझे बताना कि 18वां सम्मेलन गुटनिरपेक्षता कहाँ, कब और किस जगह हुआ है, आपको मुझे बताना, कमेंट बॉक्स में नीचे बताना आप मुझे। तो उसके बाद हम देखेंगे कि निशस्त्रीकरण, भारत जब गुटनिरपेक्षता आंदोलन का अध्यक्ष था तो यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में हमने निशस्त्रीकरण का क्या किया था, उद्देश्य प्रस्ताव को पास किया था। पहला देश जिसने गुटनिरपेक्षता की प्रकृति को समझा और उसे आगे बढ़ाने की कोशिश की, वो देश कौन था दोस्तों? भारत, जिसने यूनाइटेड नेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में पहली बार निरस्त्रीकरण का उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था और उस पर आगे चलने की बात कही थी। अब इस टॉपिक का हमारे पास जो टॉपिक बचा हुआ है वो है क्यूबा मिसाइल संकट, यानी शीत युद्ध की से परिणति कह लीजिए या शीत युद्ध या तीसरे विश्व युद्ध बिल्कुल अंतिम छोर कह लीजिए, यानी युद्ध मानो होकर रहेगा। क्या तो दोस्तों बहुत छोटे शब्दों में आपको समझा दूंगा और आपको कभी भूलेगा भी नहीं, याद रखना। बस मेरा आप रटने पर ध्यान नहीं देना, क्या मैं बोल रहा हूँ उस पर जरूर विचार करना। क्यूबा मिसाइल संकट क्या दोस्तों, 1961 में अमेरिका ने क्या किया कि क्यूबा से अपना राजनीतिक संबंध क्या कर लिया दोस्तों, विच्छेद कर लिया। क्यों विच्छेद कर लिया? क्योंकि क्यूबा जो है ना अमेरिका के तट से लगा हुआ एक ऐसा छोटा सा द्वीप है जिस पर अमेरिका लगातार दबाव बनाने की कोशिश कर रहा था। लेकिन क्यूबा जो दोस्तों वो किसका पक्ष लेता था? सोवियत संघ का, क्योंकि वो साम्यवादी विचारधारा का पैरोकार था। और क्यूबा के जो नेता हैं उनका नाम था फिदेल कास्त्रो। और उस समय सोवियत संघ के नेता हुआ करते थे निकिता खुरुश्चेव। तो निकिता खुरुश्चेव और फिदेल कास्त्रो में बहुत ज़्यादा बनती थी और इसी वजह से निकिता खुरुश्चेव ने फिदेल कास्त्रो की मदद से क्यूबा में उच्च क्षमता मारक क्षमता वाली मिसाइल तैनात कर दी, यानी परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी। अब जब परमाणु मिसाइलें तैनात कर दी दोस्तों, तो अमेरिका इस वजह से दुनिया में पहली बार, या कहें अपने जीवन काल में पहली बार किसी विरोधी देश के निशाने पर आ गया। अब जब फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ही किसी के निशाने पर आ जाऊं तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, मैं उससे बचने की कोशिश करूंगा। बचने की कोशिश करने के लिए मैं वो सब कार्य करूंगा जिससे मैं उस नीति से आगे, यानी उस स्थिति से अपने आप को आगे निकाल सकूं। और निकालने के बाद भले ही मैं उन पर वार करूंगा, लेकिन वहां से मैं पहले क्या करूंगा, अपने आप को प्यार से निकालने की कोशिश करूंगा। तो अमेरिका ने क्या किया, उस स्थिति से निकालने के लिए अमेरिका के उस समय राष्ट्रपति हुआ करते थे जॉन एफ केनेडी, जो अपने विदेश नीति के लिए बहुत जाने जाते हैं। अगर अमेरिका में किसी भी राष्ट्रपति का नाम आएगा महत्वपूर्ण में, तो जॉन एफ केनेडी का नाम हमेशा अच्छे नामों में लिया जाता है विदेश नीति के तौर पर, अगर आप बता देते हो तो। जॉन एफ केनेडी ने भी क्या किया दोस्तों, 1962 में क्या किया, सॉरी 1962 में अमेरिका ने भी अपनी जंगी बेड़े को सोवियत संघ की तरफ, सॉरी यानी क्यूबा में आगे ले गए। और इस स्थिति से ऐसा पहली बार हुआ कि सोवियत संघ और अमेरिका दोनों आमने सामने हो गए, दोनों मिसाइल संपन्न, दोनों परमाणु संपन्न। ऐसा लग रहा था युद्ध होकर रहेगा, परंतु युद्ध बस और सिर्फ कागजों पर सीमित रह गया। यही था दोस्तों क्यूबा मिसाइल संकट यानी युद्ध। और यही क्यूबा मिसाइल संकट बिल्कुल हमारे शीत युद्ध की शब्द को परिभाषित कर दिया है। परिभाषित करने मतलब है कि जब दोनों देश बिल्कुल आमने सामने युद्ध के सामने आ गए, परंतु क्या हुआ दोस्तों, युद्ध नहीं हुआ। यानी इसी का मतलब होता है युद्ध जैसी स्थिति को उत्पन्न होना परंतु युद्ध ना होना। I hope इस चैप्टर में, इस टॉपिक में आपने महत्वपूर्ण प्रश्नों को समझा होगा। और इससे पहले वाली जो वीडियो जिस किसी भी ने नहीं देखी होगी वो मैं लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाकर आप उसे लिंक करके देख लीजिएगा। और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि और किस तरह से मैं आपके लिए अच्छी अच्छी और इम्पोर्टेंट प्रश्न आपके सामने ला सकूं, जिससे आपको एग्ज़ाम में काफ़ी मदद मिले। टिल then keep watching. धन्यवाद।